आमदमी पार्टी के राजसबा सांसर स्वातिमालिवाल ने उन्निस वरे दोजबेस को पतीन नवीन जहिन से तलाग लिया था स्वातिमालिवाल नोतर प्रदेश के रहने वाली है और नोईडा के जैसे एकैडमी ऑफ़र टेकनिकल एजिकेशन से इंजिनिरिंग की पढ़ाई की थी 22 साल की उमर में स्वातिमालिवाल जुकी जोपनियों और गाउं में वालिंटरिंग करना चाहती थी यही वज़ा थी कि उन्होंने एच-सी-याल कंपनी की जॉब छोड़ दी थी अना हजारे के प्रश्टावाल विरोध आंदोलन के सबसे यूबस अदस्यों में शामिल रही स्वातिमालिवाल ग्रीन पीस इंडिया के अलावा दिल्ली में विधायकों के साथ डेवलेप्मेंट कंसल्टेंट 2014 में की तोर पर काम कर चुकी है साल 2015 में स्वातिमालिवाल को दिल्ली महिला आयोक की चीव बनाये गया सोशल मेडिया पर खास एक्टिव रहने वाली स्वाति कोपुर्व में रेप तक की धमकी मिल चुकी है रोशक वाति है कि स्वातिमालिवाल ने कभी कहा था कि उनकी कोई राजनेतिक महत्वकान शाह नहीं है हला कि मुझूदा समय में वादिली के मुक्रे मंतरी अर्विन केजरिवाल के नितरत वाली आपका सिक्रिय हिस्सा है ABP लाइव पोड़कास की टीम को स्वातिमालिवाल ने बताया कि तलाक उनके जीवन की सबसे अच्छी गटना है DCW की पूरवचीफक के मताबे तसाथ साल तक उन्हों है टॉक्सिक मैरेज जिलनी पड़ी थी स्वाति मालिवाल बोली कि उन्हें लगता था कि सब ठीक हो जाएगा पर नहीं हुआ आलग कि तलाक के बाद अच्छा महसूस करने लगी थी उन्होंने आगे बताया तलाक को लेकर आज मुझे रत्ती भर भी मलाल नहीं है इसलिए क्योंकि शादी बचाने के लिए मैंने पूरे प्रयास किये और मैं फिल हुई कुमने और किताबे पढ़ने के शौकें स्वाति ने अर्विंद केश्रिवाल के बारे में पुछे जाने पर जवाब दिया कि वह बहुत ही अच्छी वेक्ती हैं पिलरी के सियम और आप स्वयोजग की दो खुबियां को गिनवाते हुएं वो बोली अर्विंद केश्रिवाल इंटेलिजन्ट हैं और वे हर चीज़ में डीटेल्स देखते हैं स्वाति मालिवान फिल्हाल आमादमी पार्टी की सद्दसें वे भक्तियों ग्यान मार्क के साथ गीता का सार में सबसे अधिक विश्वास रखती है उनका मानना है कि करम ही सब कुछ है